A very warm good morning all of you. How are you all? बेटे, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में सुरक्षित और अच्छे होंगे। बेटे पिछले वीडियो में हमने चैप्टर फोर्टीन पढ़ा था, जिसका शीर्षक था स्वर्ण नगरी की सैर। इस शीर्षक में, इस पाठ में हमने जैसलमेर शहर के बारे में पढ़ा था कि जैसलमेर ज़िले में किस तरह से बच्चे पाँचवीं कक्षा के बच्चे घूमने गए, वहाँ पर उन्होंने क्या क्या देखा, क्या खाया तो इन सभी के बारे में इस चैप्टर में हमने अध्ययन किया था। अब हम आ, और मैंने इसके कठिन शब्द, शब्दार्थ और कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे आपको करने के लिए दिए थे, करवाए थे, तो आप सभी ने वो कर लिए होंगे। आज हम इसके मौखिक प्रश्न, लिखित प्रश्न व इसके पुस्तक के प्रश्न पीछे वाले करेंगे। तो बेटे, इनमें आपके पहला प्रश्न है सोचे और बताएँ। इसका पहला प्रश्न है सोचे और बताएँ का पहला प्रश्न, किला किस पहाड़ी पर बना हुआ है? किला किस पहाड़ी पे बना हुआ है? किला त्रिकुट पहाड़ी पर बना हुआ है। इसका आंसर है किला त्रिकुट पहाड़ी पर बना हुआ है। जैसलमेर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? इसका आंसर है जैसलमेर दुर्ग का निर्माण जैसलमेर दुर्ग का निर्माण महारावल राव जैसल ने करवाया था। तीसरा है प्रश्न, जैसलमेर गड़ीसर पाल पर बने गड़ीसर पाल पर बने मंदिर का का क्या नाम है? गड़ीसर पाल पे बने मंदिर का नाम मुक्तेश्वर मंदिर है। ठीक है, ये आपका तीसरा प्रश्न का उत्तर है। गड़ीसर पाल पर बने मंदिर का नाम नाम मुक्तेश्वर मंदिर है। इसमें अगला प्रश्न है बेटा, सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखें। इसमें ए है, दुर्ग के प्रथम द्वार का नाम है, है ना। इसमें ऑप्शन आपको दिए हुए हैं गणेश पोल, सूरज पोल, अखे पोल और हवा पोल। तो इसका आंसर होगा अखे पोल। अखे पोल पे आपको टिक मार्क करना है। दुर्ग के चार बुर्ज हैं, कितने बुर्ज हैं? निन्यानवे। तो निन्यानवे पे आपको टिक करने हैं। शक्ति स्थल स्थित है पोकरण में, तो पोकरण पे आपको टिक मार्क लगाना है। प्रश्न दो है, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। इसमें ए है डैश विश्व के किसी भी शहर से मेल नहीं खाती, तो इसमें डैश में क्या आएगा? स्वर्ण नगरी। ठीक है, स्वर्ण नगरी विश्व के किसी भी शहर से मेल नहीं खाती। किले की सड़क भी डैश की बनी है, किसकी बनी है? पत्थरों की बनी है। वहाँ ऊँट की सवारी ने बहुत रोमांचित किया। यहाँ पे रोमांचित पे आपको बिंदी भी लगानी है।
सेल्वी गाँव स्थित कदलीवन धाम के दर्शन किए। सेवली गाँव में क्या, किसके दर्शन किए थे? सेल्वी गाँव में उन्होंने कदलीवन धाम के दर्शन किए थे। प्रश्न तीन है, जैसलमेर में रेत का अथाह समंदर कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है, जैसलमेर में रेत का अथाह समंदर सब में स्थित है। जैसलमेर दुर्ग का नाम लिखिए। जैसलमेर दुर्ग का नाम त्रिकुटगढ़ त्रिकुटगढ़ दुर्ग है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न पाँच, जैसलमेर किले में स्थित दर्शनीय स्थलों के नाम लिखें। जैसलमेर किले में रंग महल, मोती महल, जैन मंदिर तथा लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर इत्यादि दर्शनीय स्थल हैं। एक बार फिर से देखिए आंसर, जैसलमेर किले में रंग महल, मोती महल, जैन मंदिर तथा लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर इत्यादि दर्शनीय स्थल हैं। अगला प्रश्न है आपका, इसे हवेलियों व झरोखों की नगरी नगरी भी कहते हैं क्यों? मतलब जैसलमेर को हवेलियों और झरोखों की नगरी क्यों कहा जाता है? जैसलमेर को हवेलियों व झरोखों की नगरी इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, सालम सिंह की हवेली इत्यादि इत्यादि हवेलियाँ दर्शनीय हैं। इनके झरोखों पर नक्काशी उत्कृष्ट है, मतलब बहुत ही सुंदर देखने को मिलती है। स्वर्ण नगरी, सातवां प्रश्न है आपका, स्वर्ण नगरी में के में दर्शनीय स्थल की क्या क्या विशेषता है? स्वर्ण नगरी में अनेक दर्शनीय स्थल है जिन पर देवी देवताओं की प्रतिमाएँ बनी हुई हैं। हवेली व झरोखों पर नक्काशी की गई है। हवेली व झरोखों पर नक्काशी की गई है। जैसलमेर दुर्ग के पत्थरों स्वर्ण की भांति चमकते हैं। जैसलमेर पे जो पत्थर हैं जैसलमेर दुर्ग के, वो स्वर्ण की भांति चमकते हैं। क्यों चमकते हैं? क्योंकि जैसे सूर्य का प्रकाश उन पर गिरता है तो वो इस तरह से लगते हैं कि जैसे सोने के समान वो चमक रहे हों। दुर्ग के चारों ओर निन्यानवे बुर्ज बने हुए हैं, जो बुर्ज को, जो दुर्ग को, बुर्ज के जो को यहाँ पे मैंने बेटा बुर्ज को लिख रखा है ना, यहाँ आपको दुर्ग को लिखना है। दुर्ग को मजबूती प्रदान करते हैं, जो दुर्ग को मैं इस तरह से। फिर भाषा की बात में का आपका पहला प्रश्न है, इस पाठ में किले को दुर्ग भी कहा गया है। आप भी निम्न शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। पाषाण के आपको प्रश्न वो लिखने हैं पर्यायवाची शब्द। पाषाण का होगा पत्थर, पाहन और प्रस्तर। प्रस्तर भी क्या होता है? पाषाण का पर्यायवाची शब्द होता है। तालाब के देखो सरोवर, पोखर और तड़ाग, बगीचा, उपवन, उद्यान, बाग, मंदिर, देवालय, देवस्थान और देवभूमि। ठीक है, इस तरह से आपको ये पर्यायवाची शब्द करने हैं। इसके अलावा एक प्रश्न और है, पाठ में आए मुहावरों की सूची बनाएँ। तो आपके चैप्टर में जो जो मुहावरे के आए हैं उनकी सूची बनानी है। तो मैंने यहाँ पे आपको लिख के दिए हैं, दांतों तले उंगली दबाना, मेल नहीं खाना, प्यास बुझाना, सौंदर्य बिखेरना, सीना गर्व से फूल जाना और यादें ताज़ा करना। ये मुहावरे हैं जो आपके इस चैप्टर के अंतर्गत आए हैं। बेटे आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। इसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको मौखिक प्रश्न करने हैं। तीनों प्रश्न आपके मौखिक प्रश्न जो हैं और लिखित प्रश्न आपको अपनी बुक में करने हैं। इसके साथ ही आपको भाषा की बात के दोनों प्रश्न आपको अपनी नोटबुक में करने हैं और प्रश्न एक व दो आपको अपनी बुक में ही फिल करने हैं। और ये बाकी चैप्टर आपको पूरा लर्न करना है। और मैंने जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, कठिन शब्द, शब्दार्थ आपको करने को दिए हैं, धीरे धीरे करके आप जैसे भी आपको वो अपना वर्क कंप्लीट करके अपनी नोटबुक में करना है, उसे कंप्लीट करके उसे आपको पार्ट चौदह लर्न करना है। बेटे आपको एक बार मैं ये चैप्टर कंप्लीट करवा के फिर आपको आपका असाइनमेंट्स का वर्क करवाऊंगी और हो सकता है मैं आपको कल के लिए भी एक असाइनमेंट्स दे दूँ। तो अभी मैं यही सोच रही हूँ पहले कि आपको एक वो पहले आपका एक चैप्टर कंप्लीट कर लिए जाएँ सारे, उसके बाद ही असाइनमेंट्स का वर्क दिया जाए। ठीक है बेटे, आप अपना चैप्टर फोर्टीन लर्न कीजिए। अगले वीडियो में हम पार्ट पंद्रह के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए बेटे bye bye, have a nice day, miss you all.